आज मैं चना दाल के साथ Banana stem की Recipe शेयर करने जा रही हूँ और ये Recipe बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आप तो Banana stem बहुत बार खाए होंगे, मगर ये Recipe भी एक बार ट्राई कर सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आइए देखते हैं कैसे चना दाल के साथ Banana stem बनाते हैं। मैं यहाँ एक बोल में एक कप चना दाल ले लिया। अब एक गिलास पानी ऐड कर दूँगी, फिर एक घंटे के लिए चना दाल को भिगो के रख दूँगी। एक घंटा बाद चना दाल अच्छे से भीग गया है। अब उसको उबालने के लिए कुकर में डाल दूँगी। फिर एक गिलास पानी दूँगी और स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी। अब ढक्कन लगा के उसको दो सीटी दे के रख दूँगी। अब Banana stem को तैयार कर लेते हैं। तो मैं यहाँ Banana stem में थोड़ा सा नमक दिया और थोड़ा सा हल्दी पाउडर दिया। अब हाथ की मदद से अच्छे से स्मैश करना पड़ेगा। जब तक Banana stem से पानी नहीं निकल आ जाता तब तक उसको अच्छे से स्मैश करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो उससे पानी निकल आ गया है। तो उसको साइड में रख के अब कढ़ाई में एक टीस्पून घी ऐड कर दिया। घी जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए तो मैं यहाँ एक टीस्पून चीना बादाम रखे थे, उसको घी के ऊपर डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लिया और एक टीस्पून किशमिश बादाम के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप एक प्लेट में बादाम और किशमिश को शिफ्ट कर लिया घी के ऊपर और two teaspoon white oil add किया, वन फोर्थ टीस्पून जीरा ऐड किया, एक सूखी मिर्च दे दिया। जैसे ही अच्छा खुशबू निकल आए तब दो तेज़पत्ता दे दिया, दो लौंग दिया, थोड़ा सा दालचीनी ऐड कर दिया। अब जो Banana stem को मैं तैयार करके रखी थी उसको धीरे धीरे तेल के ऊपर छोड़ते जाना है। इस टाइम गैस का फ्लेम मीडियम में रख के अच्छे से Banana stem को हिलाना है। फिर एक टीस्पून चीनी ऐड कर दिया। थोड़ा सा नमक देंगे क्योंकि पहले मैं Banana stem में नमक दिए थे तो इसलिए थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया। फिर अच्छे से Banana stem को हिलाना पड़ेगा। आप उबला हुआ चना दाल को धीरे धीरे Banana stem के ऊपर मिलाना है। इस टाइम गैस का फ्लेम मीडियम में ही रखना है और धीरे धीरे चना दाल और Banana stem को अच्छे से दोनों को एक साथ अच्छे से मिलाना पड़ेगा। फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर देंगे और 10 मिनट के लिए ढक के रखना पड़ेगा। आप 10 मिनट बाद दो मिर्ची बीच से तोड़ के लास्ट में दे दिया, इससे अच्छा खुशबू निकल आता है। तो मेरा Banana stem ऑलमोस्ट तैयार हो ही गया है। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर Banana stem के ऊपर डाल देंगे।
और जो फ्राई किया हुआ बादाम और किशमिश था उसको लास्ट में डाल देंगे। फिर अच्छे से मिलाना पड़ेगा। अब गैस ऑफ करके 10 मिनट बाद सर्व करेंगे। तो मेरा Banana stem chana dal के साथ बनके तैयार हो गया है और ये बहुत ही एक स्वादिष्ट Recipe है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।